इस टाइम बहुत सारे एंड्रॉयड यूजर्स के साथ एक कॉमन प्रॉब्लम आ रही है। उनके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ऑटोमेटिक से कुछ इस टाइप से व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर देख रहे होंगे तो यहाँ पर आपको व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो ऐसे में ना ही मेरा मोबाइल फोन कहीं नीचे गिरा है, ना ही पानी में गिरा, तो ऑटोमेटिक से मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कुछ इस टाइप से व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फोन में किसी भी एक ऐप को ओपन करना चाहूँ, यूट्यूब को ओपन करना चाहूँ, कंटिन्यू यहाँ पर मैं रिफ्रेश करूँ तो कंटिन्यू आपको मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ये व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूं, यहाँ पर मैं फेसबुक पर चला जाऊंगा तो फेसबुक पर जाने के बाद भी मैं रिफ्रेश करूंगा तो कंटिन्यू आपको मेरी फेसबुक पर भी व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे यहाँ पर मैं फेसबुक से बैक होने के बाद किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, गूगल पर यहाँ पर मैं कुछ भी सर्च करूंगा तो कंटिन्यू आपको मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा है, वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर डबल व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा है, वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर ग्रीन लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा है, वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर जो है पिंक कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा है, वहीं कुछ लोगों की मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर जो ब्लैक कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फोन क्यों हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर भी व्हाइट कलर की लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ, लाइव प्रूफ के साथ आपकी आंखों के सामने टोटल एक मिनट के अंदर अंदर अपनी इस लाइनिंग की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, ठीक एक मिनट के अंदर अंदर मैंने अपने मोबाइल फोन में उन तीनों सेटिंग्स को एनेबल करके डिस्प्ले लाइनिंग की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए टाटा बाय बाय कर दिया। अब जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, मैं अपने मोबाइल फोन में यूट्यूब ओपन करूंगा तो यूट्यूब ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं इसको रिफ्रेश भी करूंगा, कोई भी आपको यहाँ पर लाइनिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो जैसे यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, वापस मैं गूगल पर आऊंगा, गूगल पर जैसे कि मैंने कुछ पहले सर्च किया था अब भी सर्च करूंगा, अब आपको यहाँ पर कोई भी लाइनिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो जैसे यहाँ पर मैं गूगल से बैक होने के बाद फेसबुक को ओपन करूंगा तो यहाँ पर भी रिफ्रेश करूंगा तो कोई भी आपको लाइनिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो अभी से वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहली सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का, कनेक्शन शेयरिंग का, वॉलपेपर का, होम स्क्रीन का, डिस्प्ले का। तो आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऐप्स का। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपको नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की ऐप्स में आने के बाद सेटिंग नाम के एप्लीकेशन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गया मेरा सेटिंग नाम का एप्लीकेशन? तो जैसे यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा, ये आ गया मेरा सिक्योर पेमेंट के नीचे सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, ओपन का, फोर स्टॉप का, डिसेबल का, Manage notification permission data usage storage usage तो आपको लास्ट वाला ऑप्शन स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो स्टोरेज यूजेज का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको बॉटम में रेड कलर में क्लियर कैची के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे एक स्टेप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको टॉप करना पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है। तो जैसे फोर स्टॉप करेंगे तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का अगेन ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहां पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा R E S E T। आपको ध्यान रहे, आपको रीसेट लिख के सर्च करना है। तो यहां पर आपने अपने मोबाइल फोन को रीसेट नहीं मारना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने पांच सात ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहां पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है, हो सकता है आपके फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा हो। तो reset setting, reset all setting एक ही चीज है, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। तो आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप रीसेट सेटिंग पर क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन निकल के आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही लगा देंगे अगेन आपको बॉटम में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन एक बार और क्लिक करना है। ये देखिए आपकी सेटिंग रीसेट हो रही है, बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। अब क्या बता रहे हैं यहाँ पर system setting have been reset. तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। तो ध्यान से देखना, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी आना वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो दोस्तों यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रिबूट का आइकन है। तो रिस्टार्ट और रिबूट जो एक ही चीज, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। लास्ट सेटिंग आपको ये करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना। तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद आपका फोन ओपन होकर जाएगा। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर दस से पंद्रह मिनट का वेट करना है। ठीक दस से पंद्रह मिनट के वेट करने के बाद आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले लाइनिंग जो ऑटोमेटिक से रिमूव होना लग जाएगी। तो दोस्तों कुछ इन तीन सेटिंग की मदद से आप भी जो अपने मोबाइल फोन में डिस्प्ले लाइनिंग की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.